मेरे को एक अगर प्रतिनिधि बनाया गया है तो मेरी भी जवाबदारी है कि आदरणीय pramod dubey जी का नाम कभी खराब ना हो, कभी वार्ड में आया करे कि भैया आपके नहीं आने से भी काम होता है, ये शिकायत ना करे कि काम नहीं हो रहा है, उनको बार-बार फ़ोन जा रहा है।
कौन-कौन से वार्ड में विकास के काम हुए हैं?
एक सबसे अच्छी बात जो हमारे वार्ड की आपको बताऊँ, आदरणीय pramod dubey जी के निर्देश अनुसार हम लोगों ने जब वार्ड pramod dubey जी यहाँ के प्रतिनिधि बने तो सबसे पहला काम हमने क्या किया, इस वार्ड के लोगों को हम एक व्हाट्सएप ग्रुप बना के लोगों को जोड़ना चालू किया। ऐसे हमने 4 से 5 ग्रुप बनाए हुए हैं, क्रम क्रमांक 1 2 3 4 5, जिसमें महिलाओं का ग्रुप भी अलग है। तो हम उसमें कंप्लेन जो भी आती है उसका त-, तत्काल निराकरण करते हैं।
हम वार्ड सर्वे में थे, भगवती चरण शुक्ल वार्ड में, हम स्लम बस्तियों में जा रहे थे तो लोग ये कह रहे थे कि pramod dubey जी तो आते ही हैं, लेकिन उनके प्रतिनिधि के रूप में बाकर अब्बास जी यहाँ पर दिन रात यहाँ सफाई कर्मचारियों को लेकर सफाई करवाते हैं, लाइट की व्यवस्था देखते हैं, पीने के पानी की व्यवस्था देखते हैं। ये सब कैसे हो सकता है संभव?
ये, ये जो कार्यकाल है इसमें 3 गार्डन के काम हुए जिसमें ओपन जिम लगा हुआ है। गार्डन जो है 55 लाख के आसपास का बना है, भगत सिंह गार्डन 25 लाख का बना है, विद्या गार्डन जो है 35 लाख का है। आप हमारे वार्ड में आइए और देखिए, इतना खूबसूरत गार्डन है, वहाँ के लोग मेंटेनेंस करते हैं। ओपन जिम वगैरह है, ओपन जिम आप सुबह आइए, सब लोगों ने वहाँ पर एक्सरसाइज करते हैं, वॉकिंग करते हैं। तीनों गार्डन बहुत खूबसूरत बना है। मतलब pramod dubey जी ने सबका ख्याल रखते हुए ही प्राथमिकता से वो सब काम किया है।
जय जोहार छत्तीसगढ़, आप मन देखा तो news72, मैं हूं हरिबंधु नायक। हम आज भगवती चरण शुक्ल वार्ड के सर्वे पर निकले हुए थे और हमारे साथ कांग्रेस के नेता, शहर कांग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष और भगवती चरण शुक्ल वार्ड के पार्षद प्रतिनिधि बाकर अब्बास जी जुड़ रहे हैं। बाकर भाई, news72 में सबसे पहले आपका स्वागत है।
नमस्कार, मैं बाकर अब्बास, शहर जिला कांग्रेस कमेटी का उपाध्यक्ष और आदरणीय pramod dubey जी का प्रतिनिधि pandit_bhagwati_charan_shukla वार्ड से हूँ।
सबसे पहले हम ये जानना चाहते हैं, आप इतने बड़े नेता के प्रतिनिधि के रूप में, क्योंकि नगर निगम के pramod dubey जी सभापति भी हैं और बहुत ही सीनियर यहाँ महापौर रहे हुए हैं, काफ़ी व्यस्त रहते हैं, ऐसे समय में आप उनके प्रतिनिधित्व बनकर वार्ड की जिम्मेदारी निभा रहे हैं। कौन-कौन से वार्ड में विकास के काम हुए हैं?
देखिए, आदरणीय pramod dubey जी के साथ मैं करीबन 20 साल से जुड़ा हुआ हूँ और आदरणीय pramod dubey जी जब बामनपारा के वार्ड के पार्षद रहे हैं, चूड़ामणि वार्ड के पार्षद रहे हैं, फिर महापौर बने हैं। महापौर के बाद जो है आज pandit_bhagwati_charan_shukla के वार्ड के पार्षद भी हैं और सभापति भी हैं। अब विकास की बात करोगे कि जो आदमी पूरे शहर का विकास किया उसको एक वार्ड का विकास करने की अगर जवाबदारी मिले तो आप सोच सकते हो वो विकास कैसे होगा। एक टाइम में महापौर के रहते हुए उन्होंने रायपुर में इतने काम किए, इतने काम किए कि आज रायपुर की जनता उनको जो है स्मार्ट सिटी का स्मार्ट पौर की जो उपाधि मिली है वो इसलिए मिली है क्योंकि पूरा शहर स्मार्ट हो गया था। रायपुर का महापौर जैसा स्मार्ट था, वैसे ही सभापति जी ने बहुत विकास कार्य किए हैं। और पंडित भगवती चरण की शुक्ल की बात करोगे तो यहाँ पर लाइट, पानी, बिजली, गार्डन, स्ट्रीट लाइट, चबूतरा, फवारा चौक है, लाइब्रेरी है, इतने विकास का कार्य जो है वो सिर्फ एक वार्ड में हुए हैं, जो बहुत कम वार्डों को ऐसा सौभाग्य प्राप्त होता है कि pramod dubey जी जैसा उनको अपने वार्ड में मिले। आप उनके पूर्व जो वार्ड भी देखोगे, बामनपारा वार्ड हो चाहे चूड़ामणि वार्ड हो, वो सब में विकास की गंगा इन्होंने बहाई है।
हम वार्ड सर्वे में थे, भगवती चरण शुक्ल वार्ड में, हम स्लम बस्तियों में जा रहे थे तो लोग ये कह रहे थे कि pramod dubey जी तो आते ही हैं, लेकिन उनके प्रतिनिधि के रूप में बाकर अब्बास जी यहाँ पर दिन रात सफाई के काम में लगे रहते हैं। यहाँ सफाई कर्मचारियों को लेकर सफाई करवाते हैं, लाइट की व्यवस्था देखते हैं, पीने के पानी की व्यवस्था देखते हैं। ये सब कैसे हो सकता है संभव?
जी देखिए, pramod dubey जी अगर मेरे ऊपर विश्वास करें हैं और उन्होंने मुझे जो जवाबदारी दी है कुछ सोच समझ कर ही दी होगी। तो अगर एक प्रतिनिधि बनाया गया है तो मेरी भी जवाबदारी है कि आदरणीय pramod dubey जी का नाम कभी ख़राब ना हो, कभी वार्ड में आए तो करे कि भैया आपके ज-, नहीं आने से भी काम होता है, ये शिकायत ना करे कि काम नहीं हो रहा है, उनको बार-बार फ़ोन जा रहा है या परेशानी है। तो इतना मेरे को छूट भी दे के रखे हैं pramod dubey जी कि जो भी काम होगा आप डिसीजन खुद ले सकते हो, लेकिन मेरा नाम ख़राब नहीं होना चाहिए। लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ जिस हिसाब से आप बता रहे हैं तो मेरे को ऐसा लगता है कि मैं बहुत कुछ काम करने में सफल हुआ हूँ और आगे भी मैं कभी आदरणीय pramod dubey जी का नाम ख़राब नहीं होने दूंगा। ये अगर कुछ होता भी है तो ये सब मेरी जवाबदारी होगी, अगर कोई कंप्लेंट भी आती है तो।
सभी हम वार्ड में जब घूम रहे थे तो महिलाओं के जुबान पे, बच्चों के जुबान पे आपका नाम आ रहा था और हम स्वयं आपको कभी उस क्षेत्र पंजाबी कॉलोनी साइड हम देखते हैं, कटोरा तालाब, मारुति डेयरी साइड देखते हैं, तो स्वयं आप खड़े होकर साफ सफाई करवाते रहते हैं, निर्देश देते रहते हैं। तो कितने सफाई कर्मचारी हैं आपके वार्ड में?
जी हमारे यहाँ जो है सफाई कर्मचारी जो है संख्या जो है वो 40 की है और वो सुबह 6 बजे से आके अपने कामों में लग जाते हैं। उनको मॉनिटरिंग करता हूँ मैं, जो भी जहाँ भी कंप्लेन होती है उसको हम तत्काल उसको निराकरण करते हैं। एक सबसे अच्छी बात जो हमारे वार्ड की आपको बताऊँ, आदरणीय pramod dubey जी के निर्देश अनुसार हम लोगों ने जब वार्ड pramod dubey जी यहाँ के प्रतिनिधि बने तो सबसे पहला काम हमने क्या किया, इस वार्ड के लोगों को हम एक व्हाट्सएप ग्रुप बना के लोगों को जोड़ना चालू किया। ऐसे हमने 4 से 5 ग्रुप बनाए हुए हैं, क्रम क्रमांक 1 2 3 4 5, जिसमें महिलाओं का ग्रुप भी अलग है। तो हम उसमें कंप्लेन जो भी आती है उसका त-, तत्काल निराकरण करते हैं।
और लोगों को हम 1100 नगर निगम का 1100 का भी कंप्लेंट नंबर है, लेकिन उसमें भी अगर 24 घंटा लगता है तो हम हम कोशिश करते हैं कि उसको तत्काल जो है उस काम का समाधान करे, चाहे कैसी भी समस्या हो, जो हमारे बस में रहती है उसको तत्काल से तत्काल करने की कोशिश की जाती है।
कितने आंगनबाड़ी केंद्र हैं आपके वार्ड में?
हमारे यहाँ दो आंगनबाड़ी केंद्र है।
राशन दुकान, सामान वगैरह सब सही मिलते हैं?
राशन दुकान, हाँ, राशन दुकान हमारे यहाँ तीन है। अभी तक कोई शिकायत नहीं आई है, सबको जो है बराबर अपना समय से राशन मिल जाता है, लोग उससे संतुष्ट हैं। कभी कोई शिकायत आती है एक दो दुक्का तो उसको हम उसको उसका समस्या का समाधान कर देते हैं।
उस जगह हम बहरन बाजार गए हुए थे, उन लोगों का कहना है कि आप उधर बहुत कम आते हैं, साफ सफाई में उधर जैसा होनी चाहिए वैसा नहीं हो रहा है, क्या कहेंगे?
नहीं देखिए, ऐसा है, आपको मैं बता रहा हूँ, मेरा काम है काम करना, और आप सौ में सौ लोग को संतुष्ट नहीं कर सकते। होता है इक्का दुक्का शिकायत आती होगी, अगर उसके लिए अगर शिकायत आ भी रही है तो मैं उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ और कोशिश करूँगा कि उस समस्या का भी समाधान करूँ। और मेरे पास अगर कंप्लेन आएगी तो मैं ज़रूर उसको जो है उसका समाधान ज़रूर करूँगा। अगर किसी को शिकायत भी है तो उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ।
स्कूल और स्वास्थ्य को लेकर वार्ड में क्या कार्य किए हैं आप?
देखिए, स्वास्थ्य को लेके अभी हमारे क्लिनिक जो है, हमारा अस्पताल, उसका उद्घाटन आपको अभी बता रहा हूँ। अभी आज जो है इक्कीस तारीख है, कम से कम पच्चीस तारीख के आसपास जो है उसका हमारे क्लिनिक का उद्घाटन हो जाएगा। और स्वास्थ्य शिविर भी आपको देखेंगे बारी बारी लगता है। कल हमारे वार्ड में ब्लड डोनेशन का कैंप भी है और ऐसे स्वास्थ्य के कई से कार्यक्रम हैं। आज जो है हमारे यहाँ चर्म रोग वाला जो है शिविर लगा हुआ है। ऐसे बहुत से जो कार्य हैं बराबर होते रहते हैं। आदरणीय pramod dubey जी आते रहते हैं सब शिविरों में। आप कभी भी हमारे यहाँ पूछोगे वार्ड में जाके तो ये सब काम होते रहते हैं।
बाकर अब्बास जी, एक बात हमेशा जहन में हमारे रहती है, pramod dubey जी जब महापौर हुआ करते थे तो उनके कार्यकाल में एक योजना थी ओपन जिम का, क्योंकि युवा वर्ग बहुत उत्साहित था उनके इस योजना को लेके, और वो जब पार्षद बने तो उसके क्षेत्र में कोई गार्डन वगैरह ऐसा ओपन जिम, क्या क्या विकास हुए हैं ये काम?
देखिए, हमारे यहाँ pramod dubey जी के ये जो कार्यकाल है इसमें तीन गार्डन के काम हुए हैं जिसमें ओपन जिम लगा हुआ है। एक भगत सिंह गार्डन है, एक विद्या गार्डन है और एक फन फेस्टा ग्राउंड है। तीनों में गार्डन जो है, फन फेस्टा गार्डन जो है पचपन लाख के आसपास का बना है, भगत सिंह गार्डन पच्चीस लाख का बना है, विद्या गार्डन जो है पैंतीस लाख का है। आप हमारे वार्ड में आइए और देखिए, इतना खूबसूरत गार्डन है, वहाँ के लोग मेंटेनेंस करते हैं। ओपन जिम वगैरह है, ओपन जिम आप सुबह आइए, सब लोगों ने वहाँ पर एक्सरसाइज करते हैं, वॉकिंग करते हैं। तीनों गार्डन बहुत खूबसूरत बना है, वो इनके कार्यकाल में भी बना है।
स्लम बस्तियों में खासकर शादी ब्याह में भवनों को लेकर बहुत वहाँ पर रहती है कि गरीब लोग हैं कैसे, क्योंकि भवनों का किराया लाखों में है, तो वहाँ कोई सामुदायिक भवन वगैरह बना है या नहीं?
जी, सामुदायिक भवन देखिए, जो पुराने थे वो दो सामुदायिक भवन थे, पेंशन बाड़ा और बैरम बाजार में, उसका जो उद्धारण किया गया, रिनोवेट किया गया है वो भवनों का वहाँ पर जो है एसी वगैरह लगाया गया है। जो पेंशन बाड़ा का भवन था वो एक माले का था, उसको दो माला करा गया है। जो स्लम एरिया में जो बहुत ज़्यादा किराया नहीं दे पाते उनके लिए नगर निगम की दर पे जो है किराए में दिया जाता है और बहुत ही रीज़नेबल रेट में दिया जाता है और वो वहाँ पर लगातार शादियाँ होते रहती है। मतलब pramod dubey जी ने सबका ख्याल रखते हुए ही काम किया है।
ये थे बाकर अब्बास जी और pramod dubey जी के भगवती चरण शुक्ल वार्ड के pramod dubey जी पार्षद, उनके पार्षद प्रतिनिधि के रूप में लोगों के बीच में जाकर हमेशा कार्य करते रहते हैं। आप देखते रहे news72, मैं हूं हरिबंधु नायक। नमस्कार।